Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे मैरिको लिमिटेड के बिजनेस के बारे में एंड इस कंपनी के क्वार्टर थ्री रिजल्ट को भी डिस्कस करेंगे। देखिए, मैरिको का जो यहाँ पे बिजनेस है वो है प्राइमरीली एडिबल ऑयल्स का, बट इनके पास में काफी सारे प्रोडक्ट्स ऐसे भी हैं जो आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं एफएमसीजी कैटेगरी के अंदर फॉल इन करते हैं। इनका जो प्राइमरी बिजनेस जिन जिसने बनाया है that is Parachute oil. Parachute oil मुझे लगता है यहाँ पे हर कोई जानता है, हर किसी के घर पे अवेलेबल रहता है। एंड कोकोनट ऑयल का रिप्लेसमेंट ही उसने पैराशूट के नाम से कर दिया, तो अल्टीमेटली आप देख सकते हैं कि मार्केट मेकर जो है इनके लिए वो पैराशूट ऑयल था। कंपनी के प्रेजेंस की बात करें तो यहाँ पे 25 कंट्री में है एंड सेगमेंट्स की बात करें तो स्किन केयर हो गया, हेयर केयर हो गया, एडिबल ऑयल्स हो गया, ये सारी चीजें कंपनी केटर करती है। एंड बाकी भी जो चीजें हैं यहाँ पे आपके स्क्रीन पर आ रही होंगी। देखिए, यहाँ पे एक बार ना थोड़े से कॉन कॉल को लेकर डिस्कशंस करते हैं, बिकॉज रिजल्ट्स के अंदर जो एक्सपेक्टेशंस थे उससे काफी अलग रिजल्ट्स रहे हैं यहाँ पे कंपनी के। कॉन कॉल को यहाँ पे डिस्कस करते हैं सबसे पहले। देखो, यहाँ पे मैनेजमेंट कहते हैं कि नेक्स्ट ईयर के अंदर जो है हम लोग ग्रेजुअली एक इंक्रीज इन कंजम्पशन देखेंगे इन पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज के लिए। यहाँ पे हाईलाइट्स ये हैं कि अल्टीमेटली पैराशूट ने यहाँ पे जो है मार्केट शेयर को और गेन किया है, which is always a very good thing. Saffola edible oils जो थे उनकी सिंगल डिजिट ग्रोथ ही देखने को मिली, कोई मेजर ग्रोथ नहीं थी वहाँ पे। इंटरनेशनल बिजनेस में इनके थोड़ा सा प्रॉब्लम रहा है, बिकॉज इंटरनेशनली अगर आप देखेंगे तो काफी सारे प्रॉब्लम्स रहे हैं इस लास्ट वन ईयर के अंदर। इस क्वार्टर की भी अगर हम लोग बात करते हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक रहा है one last year, and interest rates की वजह से कह लीजिए या रिसेशन की वजह से कह लीजिए, कहीं ना कहीं लोगों की जो परचेजिंग पावर है वो थोड़ी सी हैम्पर हुई है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स देखने को मिले एंड स्पेशली इन प्रोडक्ट्स के अंदर प्रॉब्लम देखने को मिले, तो वो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर समझना। सेल्स की अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे तो हमें सेल्स में एक ड्रॉप देखने को मिला which is actually very unexpected. हम लोग नहीं एक्सपेक्ट करते हैं कि मैरिको जैसी कंपनी या company which a valuation of close to seventy thousand crore and which has a market maker product, मतलब एक तरीके से इनका जो प्रोडक्ट है हर कोई जानता है, प्रॉपर एस्टैब्लिश्ड प्रोडक्ट होने के बाद में भी हम लोग एक्सपेक्ट नहीं करते कि सेल्स में एक डिप आएगा, बट ये अल्टीमेटली परचेजिंग पावर हैम्पर होने की वजह से हुआ है। दूसरा जो इनका प्रोडक्ट है वो कहीं ना कहीं प्रोडक्ट है रिप्लेसमेंट का, मतलब लास्ट जब आपका पैराशूट ऑयल खत्म होगा तभी आप नए वाला लेकर आएंगे, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे समझना। ऐसे में सेल्स जनरली ऐड होती है इधर by increasing the price of the product, going to new cities और स्टेट्स, एंड थर्डली यहाँ पे नए प्रोडक्ट लाइन को ऐड करके। तो ये तीन चीज़ें होती है जिनकी वजह से सेल्स जो है आप यहाँ से ग्रो कर सकते हैं, वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे समझनी। ऑल्दो इस क्वार्टर में हमें मार्जिन के अंदर एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली which is a good thing. यहाँ पे मार्जिन 18 से 21% तक जाते हुए नजर आए, डेविएशन के अंदर है भले ही, बट एक अच्छी जर्नी पर है, वो एक अच्छा पॉइंट है यहाँ पर। एंड परहैप्स मार्जिन ज़्यादा होने की वजह से हमें नेट प्रॉफिट में भी एक ग्रोथ देखने को मिली which is again a good thing.
अल्टीमेटली यहाँ पे जो सेल्स थी वो थोड़े से हैम्पर हुए, बॉटम लाइन इंप्रूव हुई। यहाँ पे सेल्स किस तरीके से कैचअप करेगी एंड क्वार्टर फोर के जब रिजल्ट्स आएंगे तो उसके साथ में एनुअल रिपोर्ट्स आएंगी, तो वहाँ हमें एक अच्छा आइडिया लगेगा कि कंपनी क्या कहते हैं कि वो किस तरीके से आगे ग्रोथ को कंटिन्यू कर पाएंगे। अब आपके स्क्रीन पे इस कंपनी का updated share holding pattern and dividend record भी आ रहा होगा। हमने सोचा इन एडेड डेटा पॉइंट्स को आपके लिए ऐड किया जाए। But with that said, I hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next.